Hello everyone, this is Ashutosh Kumar and I welcome you on my YouTube tutorial channel ashutoshsir. जैसे कि लास्ट एपिसोड में मैंने कहा था सभी से कि विल का नेक्स्ट वीडियो आप नेक्स्ट ट्यूटोरियल नेक्स्ट एपिसोड में पाएंगे और इसके आगे की चीज़ें आप नेक्स्ट एपिसोड में पढ़ेंगे। लास्ट वीडियो काफ़ी लंबी हो गई थी, इसलिए मैं इसका सेकंड पार्ट अब बना रहा हूँ। तो आप सेकंड पार्ट को समझ के इसको प्रैक्टिस कर सकते हैं, आपका तब ये जो मॉडल ऑक्सिलरी का सेक्शन था वो क्लियर हो जाएगा, सारी चीज़ें कंप्लीट हो जाएंगी। इसमें हम लोग लास्ट एपिसोड में पढ़ चुके हैं कि ये दो तरह से होते हैं यूज़। एक तो हेल्पिंग वर्ब के तौर पे यूज़ किया जाता है, बेसिकली हेल्पिंग वर्ब ही है, और दूसरा कंडीशनल चीज़ों को समझाने या उस चीज़ को दर्शाने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। तो उस मॉडल ऑक्सिलरी में आज का सेक्शन है विल का यूज़। अब विल कैसे यूज़ किया जाता है, किस तरह से होगा, इस चीज़ को चलिए समझते हैं। विल, विल का मतलब वैसे तो होता है इच्छा, लेकिन यह फ्यूचर टेंस में एक मॉडल का काम करता है। फ्यूचर की बात बताने के लिए हम विल का यूज़ करते हैं। Will as a helping verb he use किया जाता है। इसके बाद वर्ब की हमेशा हमें फर्स्ट फॉर्म ही लिखनी होती है, यह बात आपको ध्यान रखनी है। लेकिन वर्ब की तुरंत बाद, यानी इसके विल के तुरंत बाद अगर कोई वर्ब लिख रहे हैं तभी आपको फर्स्ट फॉर्म लिखना है। तुरंत बाद कहने का मतलब पहले की तरह ही समझ लीजिए इसे कि विल और वर्ब की फॉर्म के बीच में अगर कुछ भी नहीं है तो ये तुरंत बाद कहलाता है। तो जस्ट इसके बाद जब भी आप कोई चीज़ लिखोगे वर्ब में तो वो फर्स्ट फॉर्म में ही रहेगा। और हमें फ्यूचर अवेलेबिलिटी को दिखाना होता है, इसलिए हम लोग विल लगाते हैं। विल के दो सेक्शन होते हैं, सभी लोग को पता होना चाहिए। एक शैल होता है, दूसरा विल होता है। दोनों का मतलब ही होता है फ्यूचर में कोई काम होना है, भविष्य में कोई काम होना है, उसके लिए हमें बताना है विल। लेकिन अब एक चीज़ आप समझ लीजिए सभी लोग कि विल का यूज़ हम लोग तब करते हैं जब आई और वी के अतिरिक्त कोई और चीज़ें दी गई हों, मतलब फर्स्ट पर्सन के अतिरिक्त कोई भी अगर एलिमेंट है, जैसे शी है, ही है, या फिर यू है, इट है, इन सब के साथ में हम लोग विल का यूज़ करते हैं। और अगर कहीं पे आई मिल जाता है या फिर वी मिल जाता है सब्जेक्ट के तौर पे, तो इसके बाद हम लोग शैल का यूज़ करते हैं। तो बेसिक रूल यही है जो आप समझ रहे हैं। लेकिन अब आपको ग्रामर में ध्यान यह भी रखना है कि इस रूल को बदला भी जाता है, यानी आई के साथ विल लग जाता है कभी-कभी, वी के साथ भी विल लग जाता है कभी-कभी, यू के साथ भी शैल लग जाता है कभी-कभी। इस तरह की चीज़ें आप देखते हैं। तो ऐसी चीज़ें कब होती हैं, ऐसे कंडीशंस कब होते हैं, वीडियो को पूरा देखेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा। लास्ट में मैं इसके बारे में बताऊंगा, डिस्कशन करूंगा कि किस तरह से तो दोनों चीज़ें अलग-अलग होती हैं और कब हमें इस रूल को चेंज करना है। तो सबसे पहले तो आप बेसिक चीज़ यही समझें कि सेंटेंस कह रहा वह कल आगरा जाएगा। फ्यूचर की बात कर रहे हैं तो बड़ा आसान सा सेंटेंस है, वह के लिए ही का प्रयोग कर देंगे, ही के बाद में विल लगाया ही जाता है तो विल लिखेंगे। जाने की अंग्रेजी लिखेंगे आप लोग गो, यानी वह जाएगा, फ्यूचर में कह रहे हैं तो गो।
और जहाँ जाएगा उसको लिख देंगे टू आगरा, आगरा जाएगा। लेकिन अब कब जाएगा वो भी लिख देंगे। समय के लिए मैंने लास्ट टाइम भी बताया था कि हमेशा हम लास्ट में लिखते हैं, तो यहाँ भी वैसे करेंगे, समय हम लास्ट में लिख देंगे। तो सेंटेंस लिखा जाएगा कि he will go to Agra tomorrow. तो इस तरह सेंटेंस यहाँ पे ट्रांसलेट हो जाएगा। नेक्स्ट, किसी भी डिटर्मिनेशन के लिए यानी संकल्प के लिए, जब हम किसी चीज़ का संकल्प करते हैं कि मैं ये काम पक्का करूँगा, तो उस चीज़ के लिए भी हम लोग जो है विल का यूज़ करते हैं। लेकिन अब ज़रा ध्यान दीजिएगा, जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले बात बताई थी कि आई के साथ शैल लगाया जाता है, लेकिन यहाँ पे आप देखिए आई के साथ विल लगाया जा रहा है। अब ये चीज़ कब लगाई जाती है, इस चीज़ को चलिए यहीं समझ लेते हैं। विल का यूज़ और शैल का यूज़, इनका रूल कब बदलता है? इनका रूल तब बदलता है जब इस जगह पर किसी चीज़ का हमें प्रॉमिस करना हो, कोई ऐसी कंडीशन हमें दिखानी हो जहाँ पर हम किसी चीज़ का दृढ़ संकल्प ले रहे हैं, यानी वचन दे रहे हैं कि हम ऐसा काम करेंगे और कभी भी ऐसा नहीं छोड़ेंगे इस काम को। सपोज़ करिए कि, अ, कि आप कहीं जाना चाह रहे हैं, आपके अपने फ्रेंड से बोल रहे हैं कि मैं तुम्हारे घर आऊँगा। बात समझिएगा ध्यान से, सेंटेंस आप बोल रहे हैं कि मैं तुम्हारे घर आऊँगा, तो आप सेंटेंस बोल सकते हैं कि I shall come to your home, या फिर आप यह भी कह सकते हैं कि I will come at your home, कि मैं तुम्हारे घर आ सकता हूँ। तो आऊँगा, दोनों बातें कह रहे हैं कि मैं आऊँगा, तो आप सेंटेंस को कैसे बनाओगे? I shall come to your home ये कह सकते हैं आप, या I will come to your home इस तरह से कह सकते हैं। तो दोनों चीज़ों में इसी तरह से आप इसको अलग अलग क्लियर कर लीजिए कि जब आप ये कहोगे कि I shall come to your home, तो आप यहाँ ये कह रहे हो कि मैं तुम्हारे घर आऊँगा मगर श्योर नहीं हूँ। मतलब अगर बारिश हुई, मौसम ख़राब हुआ, कोई और वजह हुई, तो मैं तुम्हारे घर नहीं आऊँगा, एक संभावना है कि मैं तुम्हारे घर आऊँगा, कंफर्म नहीं है, ठीक। जब आप ये कहोगे शैल, लेकिन जब आप कहोगे कि I will come to your home, कि मैं तुम्हारे घर आऊँगा, तो आप ये प्रॉमिस कर रहे हो, फिर चाहे बारिश होगी, चाहे बादल होंगे, चाहे कोई और विपत्ति आएगी, आप उसके घर जाओगे। आपने प्रॉमिस कर लिया कि कंफर्म कर दिया कि मैं तुम्हारे घर आऊँगा, आऊँगा ही। कंडीशन को कंफर्म करने के लिए, प्रॉमिस करने के लिए हम लोग आई के साथ विल यूज़ कर देते हैं, और अगर कंफर्म नहीं है तो हम लोग जैसे यूज़ करते हैं रूल उसी तरह से यूज करेंगे, शैल का यूज़ करेंगे। तो बेसिक चीज़ आपको समझ में आ गई होगी कि जब हमें प्रॉमिस करना हो तो हमें शैल और विल का रूल पलट देना है, और जब हमें प्रॉमिस नहीं करना हो, साधारण बात बतानी हो, तो शैल और विल का जो रूल है उसी के अकॉर्डिंग आप इसको सब्जेक्ट के साथ यूज़ करेंगे। तो इसी तरह से यहाँ पे सेंटेंस में यूज़ हुआ है। आई के साथ विल का मतलब कह रहा है कि मैंने निश्चय कर लिया है कि मैं फाइट अगेंस्ट करप्शन, कि मैं भ्रष्टाचार के विरुद्ध लड़ाई लड़ूंगा, उसके खिलाफ लड़ाई लड़ूंगा। तो यहाँ पर ये बात इस तरह से ट्रांसलेट की जा सकती है। नेक्स्ट होता है इसी तरह से <clears throat> कोई भी वादा करने के लिए, वो डिटर्मिनेशन था यानी प्रण लेने के लिए। यहाँ पे भी देखिए वैसे ही है। अब यहाँ पे आप देख रहे हो she will help you as much as she can, जितना वो कर सकती उतना करेगी। अब यहाँ पे विल जो है निश्चित नहीं कर रहा है, उसकी क्षमता पर निर्भर कर रहा है, इसीलिए यहाँ पे विल है। अगर यहाँ पे शी के साथ शैल आप देख रहे हैं तो वो एक अलग कंडीशन हो जाएगी, लेकिन यहाँ पे शी के साथ विल लगाया गया इसीलिए क्योंकि उसकी क्षमता के अनुसार यह है, इसलिए। तो यहाँ पे प्रॉमिस के लिए इस तरह से लिखा जाएगा कि शी विल हेल्प यू, तुम्हारी मदद करेगी, श्योर है, बट कितना मदद करेगी, एज मच एज, उतना ही जितना शी कैन कर सकती है, पूर्णतः नहीं, जितना उसके सामर्थ्य है, जितना उसकी क्षमता है उतना। तो इसलिए यहाँ पे संभावना वाली बात हो गई, बट प्रॉमिस भी है साथ साथ, तो इसीलिए विल लगाया गया है यहाँ पर। नेक्स्ट, अब विल का ही पास्ट टेंस होता है वुड। आपने ये चीज़ पहले भी पढ़ी है, अब वुड को ही हम कैसे यूज़ करते हैं इस चीज़ को चलिए समझते हैं। सबसे पहले वुड का प्रयोग हम तब करते हैं जब हमें कोई भी ऐसा टेंस मिलता है करने के लिए जहां पर डायरेक्ट और इनडायरेक्ट वाला रोल होता हो, यानी दो सेंटेंस आपस में जुड़े हों जिसमें एक प्राइमरी क्लॉज है और दूसरा सबऑर्डिनेट क्लॉज है। तो इस तरह का जब हम सेंटेंस देखते हैं तो उसमें दो सेंटेंस जुड़े हुए होते हैं, तो वहाँ पर हम दोनों को ट्रांसलेट करने के लिए वुड का <clears throat> कहीं यूज़ होता है तो उसको प्रयोग करते हैं। जैसे सेंटेंस दिया रहा आई टोल्ड यू, मैंने तुम्हें बताया था दैट कि he would give you a book, कि वह तुम्हें एक किताब देगा। तो फ्यूचर में हमें सेंटेंस कहना था he will give you a book, तुम्हें किताब देगा, लेकिन यहाँ पे वुड कर दिया गया। वुड इसीलिए किया गया क्योंकि दैट के पहले जो सेंटेंस दिया हुआ है वो पास्ट में है। तो सेंटेंस जब हम पूरा ट्रांसलेट करेंगे तो पूरा इसी तरह से होगा, मैंने तुमसे कहा, तो सबसे पहले पास्ट में है, तो आई सेड यू या फिर आई टोल्ड यू। तो आई सेड यू नहीं कह सकते, बल्कि आप ये कहेंगे आई सेड टू यू, मैंने तुमसे कहा। लेकिन आई सेड टू यू तब कहते जब ये सेंटेंस जो है इनडायरेक्ट में नहीं होता, लेकिन यहाँ सेंटेंस इनडायरेक्ट में है इसलिए सेड टू की जगह पे हम लोग टोल्ड लिखेंगे। ठीक, तो आप ये चीज़ यहाँ समझेंगे कि आई टोल्ड यू सेंटेंस क्यों किया गया। मैंने तुमसे कहा एक सेंटेंस है, वो भी एक इनडायरेक्ट का टाइप का सेंटेंस है, इसलिए यहाँ पर आई टोल्ड यू कहा गया। फिर उसके बाद इन्वर्टेड कॉमा जो लगता था, यानी की की अंग्रेजी हम यहाँ पे दैट लगाएंगे, क्योंकि इसके बाद जो सेंटेंस मिल रहा है वो एक असर्टिव सेंटेंस है। तो इसी असर्टिव होने की वजह से इन्वर्टेड कॉमा वाला प्लेस, यानी जहाँ पर की का अर्थ आ रहा है, ये अर्थ आ रहा है, उसकी जगह हम लोग दैट का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर दैट यूज़ कर दिया तो सेंटेंस लिखा जाएगा आई टोल्ड यू दैट, और उसके बाद वह तुम्हें किताब देगा, फ्यूचर का सेंटेंस था, टोल्ड होने की वजह से उसे वुड कर दिया गया। विल होना चाहिए था लेकिन उसे विल इसलिए कर दिया गया क्योंकि दैट के पहले जो है वो पास्ट टेंस चल रहा है, इस वजह से। एक रूल यहीं पे और समझते चलें कि जब भी सेंटेंस आपको कुछ इस तरह से मिले जिसमें डायरेक्ट से इनडायरेक्ट वाला टाइप का सेंटेंस है, तो जब भी वो सेंटेंस दोनों जुड़े हुए होंगे एक दूसरे से, तो आपको ध्यान रखना है कि सेंटेंस बाद वाला जो है अगर वो प्रेजेंट में है तो भी पास्ट में बनेगा, अगर वो फ्यूचर में है तो भी वो फ्यूचर का पास्ट टाइप का बनेगा, यानी फ्यूचर में पास्ट का मॉडल ऑक्सिलरी यूज करते हुए। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी, इसी के अकॉर्डिंग ये चीज़ यहाँ पे चल रही है। दूसरा, पोलाइट रिक्वेस्ट करने के लिए किसी से हम रिक्वेस्ट करते हैं तो भी हम वहाँ पे जो है वुड का प्रयोग करते हैं। जैसे सेंटेंस में कह रहे हैं कि मैंने तुमसे कहा कि तुम्हें, जैसे क्या आ, क्या कृपया यह किताब बढ़ा देंगे, मतलब क्या मेरी तरफ ये किताब भेज देंगे, रिक्वेस्ट कर रहे हैं। Would you please pass this book on, क्या आप ये किताब मेरी तरफ कर देंगे, इस तरह से। जैसे आप मान लीजिए किसी दरवाज़ा खोलने की बात कहें कि क्या आप मेरे लिए दरवाज़ा खोल देंगे, खोल देंगे, तो आप सेंटेंस बोल सकते हैं would you please open the door, इस तरह से बात कह सकते हैं। तो यहाँ पर एक पोलाइट रिक्वेस्ट है, बड़ी विनम्रता के साथ किया जाने वाला रिक्वेस्ट, बहुत ही रिक्वेस्ट मतलब जैसे चिरौरी कहते हैं, बहुत पुचकारते हुए कोई बात किसी से कह रहे हैं कि कर दो मेरे लिए काम, इस टाइप की कोई बात जब आप कह रहे हैं तब उस जगह पे इसको आपको थोड़ा सा डिस्टर्बेंस आ गई है, ओके कंटिन्यू करते हैं इसे फिर से। तो <clears throat> यहाँ पर इस तरह के रिक्वेस्ट के लिए हम लोग इसको यूज करते हैं। नेक्स्ट अब देखते हैं सेंटेंस में फ्रीक्वेंट जो एक्टिविटीज़ होती उनके लिए, जैसे कि मतलब हम ये दर्शाना चाह रहे हैं कि हमारा मज़ा आता है इस काम करने में, या रेगुलर वर्क है हमारा, या रोज़ का काम है, या इसके अलावा जैसे यहाँ पे हम एंटरटेन के लिए कोई काम कर रहे हैं तो उस जगह पे हम लोग वुड का यूज करते हैं। जैसे सेंटेंस में कहा जा रहा है कि बच्चे रविवार, बच्चे बगीचे में रविवार को खेलते हैं, अक्सर होता है ये चीज़ रिकूट रिपीट होता है, तो आप वहाँ पे वुड का यूज करेंगे। The children would play in garden on Sunday, कि संडे को जो है बच्चे वहाँ पे खेलने जाएंगे, खेलते हैं। तो वुड प्ले हम यहाँ पे इस आशा से कह रहे हैं क्योंकि पिछले संडे वो गए थे, उससे पहले भी गए थे, तो उसी आशा से हम कह रहे हैं कि would play in the garden on Sunday, कि वो फिर इस बार भी संडे को खेलने वाले हैं, इसी वजह से ये बात यहाँ कहेंगे। तो इस तरह की चीज़ें यहाँ पे आपको करनी हैं। तो इस तरह से सेंटेंस ट्रांसलेट हो जाएगा। अब देखिए अगला सेंटेंस देखते हैं, शुड। शैल, शैल का यूज़ तो आप समझ गए पिछले सेंटेंस में, अब यहाँ पे शुड का यूज़ करना है तो उसी का पास्ट सेक्शन है। अब पास्ट सेक्शन में हम लोग इसका यूज़ तब करते हैं जब हमें चाहिए का अर्थ दिखाना होता है किसी जगह पे तब। तो हमें जब चाहिए का अर्थ दिखाना उसी के आधार पे हम सेंटेंस को लिखेंगे। तो पहला सेंटेंस जैसे कह रहा है कि तुम्हें अपने माता पिता की आज्ञा माननी चाहिए, तो हम एक सुझाव दे रहे हैं किसी को, एडवाइस दे रहे हैं, तो वहाँ पे हम कहेंगे you should obey your parents, तुम्हें अपने माता पिता की जो है आज्ञा माननी चाहिए। अब आप यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखें कि वैसे तो शुड जो है सलाह देने के लिए होता है, लेकिन जहाँ पे आपको कोई ऐसी सलाह देनी हो जो रिस्पेक्टफुली हो, पोलाइटली हो, जहाँ पर सेवा भाव दिखता हो, वहाँ पे शुड की जगह आप ऑट यूज करें, O U G H T. Ought के साथ में टू फॉलो होता है तो ऑट टू यूज करें तो वो ज़्यादा अप्रोप्रिएट है, ज़्यादा सही माना जाएगा। जैसे इसी सेंटेंस को अगर हम बनाना चाहें उसके माध्यम से, तो ये sentence you should obey your parents नहीं होगा, बल्कि इस तरह से बनेगा you ought to obey your parents, तुम्हें अपने माता पिता की आज्ञा माननी चाहिए। इस तरह सेंटेंस हम ट्रांसलेट कर सकते हैं। नेक्स्ट कह रहा है इसी तरह से मोहन को इतनी देर से विद्यालय नहीं आना चाहिए, तो एक सलाह दे रहे हैं Mohan should not go to school so late, कि मोहन को इतनी देर से विद्यालय नहीं जाना चाहिए। जाने के लिए कह रहे हैं, तो यहाँ पर सेंटेंस है वो एक ऐसी सलाह दे रहे हैं जो ऐसा उसे नहीं करना चाहिए था, तो सलाह देते समय में शुड का यूज़ किया जाता है। तो सेंटेंस में कह सकते हैं कि Mohan should not go to school so late, उसे इतना देर से नहीं जाना चाहिए।
तो आई होप कि चीज़ें क्लियर हो रही सभी को। नेक्स्ट सेंटेंस है कि अगर हमें ऐसा कोई कंडीशन दिखाना है जिसकी जो संभावना आने वाले समय में है, तो ऐसा नहीं काम करना है, तो इस टाइप के जब संभावना में दिखानी तो शुड का यूज होता है। जैसे शुड का अर्थ यहाँ पे हो जाएगा इफ़ की तरह से ही, तो सेंटेंस बनेगा कि शुड इट रेन टुडे, अगर बारिश हुई there will be no match, तो मैच नहीं होगा। मतलब एक हम शर्तियाँ वाला कंडीशन दिखा रहे हैं कि अगर ऐसा हुआ तो ये काम नहीं होगा। अब अगर हम इफ़ का यूज करते हैं तो इफ़ का मतलब ये हो गया कि हम खुद से कंडीशन तय कर रहे हैं, और शुड का मतलब ये हो गया कि ये ऐसी कंडीशन संभावना प्रकट कर रहे हैं कि हम खुद से नहीं तय कर रहे हैं, संभावना ऐसे समय की है या ऐसे प्राकृतिक पर निर्भर कर रही तब के लिए। इसी तरह से पर्पस दिखाने के लिए हम लोग शुड का यूज़ करते हैं। पर्पस मतलब कि ऐसा काम कहीं हो ना जाए, संभावना, डर एक मन के अंदर आता है कि कहीं ऐसा ना हो जाए, इस टाइप वाली बात को बताने के लिए तो हम वहाँ पे भी शुड का यूज़ करते हैं। जैसे परिश्रम करो, कहीं ऐसा ना हो तुम फेल हो जाओ, तो work hard lest you should fail, कि कहीं तुम फेल ना हो जाओ। तो लेस्ट का मतलब होता है कहीं ऐसा ना हो, इस चीज़ के लिए जब दिखाना हो कहीं ऐसा ना हो तो लेस्ट, एल ई एस टी लिखते हैं, लीस्ट भी कहते हैं इसे। तो इस तरह से सेंटेंस को बीच में लिख देते हैं और उसके बाद में शुड से हमें यही बताना होता है कि संभावना आने वाले समय की है कि यू शुड फेल, कहीं तुम फेल ना हो जाओ। तो इस बात को बताने के लिए शुड का यूज़ हम कर सकते हैं। फिर इनडायरेक्ट स्पीच में यहाँ पर तो ये चीज़ क्लियर है सभी को होनी चाहिए कि शैल को पास्ट टेंस में हम लोग शुड में यूज़ करते हैं, तो ये टेंस चेंज होके वहाँ पे शुड हो जाता है। तो इनडायरेक्ट स्पीच में कुछ इस, इस तरह चेंज हो जाएगा कि मैंने उससे कहा, पास्ट में देखिए पहली बात है तो आई टोल्ड हिम, इतने को ट्रांसलेट करेंगे। की की अंग्रेजी दैट लिखी जाएगी क्योंकि बाद वाला सेंटेंस जो है असर्टिव है। असर्टिव यहाँ पे पहचानने की जो पीछे सेंटेंस में मैंने बताया था उससे प्रैक्टिस कर लीजिए, क्योंकि ये आपको बार बार काम आने वाला है कि कब सेंटेंस आपको असर्टिव पहचानना है, कब इंट्रोगेटिव पहचानना है, कब इम्पेरेटिव पहचानना है। किसी भी सेंटेंस का अगर आप टेंस नहीं पहचान पाओगे तो बहुत सी बेसिक चीज़ें आपसे छूट जाएंगी। ग्रामर देखिए एक ऐसी चीज़ है जो बेसिक प्रैक्टिस पे डिपेंड करती है। आप अगर ये सोचो, बहुत से बच्चे मुझसे जैसे पूछते हैं ना कि कोई ऐसा मंत्र बता दीजिए, जादू बता दीजिए कि बहुत जल्दी से याद हो जाए, तो जादू किसी चीज़ के लिए नहीं है, सब प्रैक्टिस पे डिपेंड करता है। हाँ, ये हो सकता है कि कम समय या ज़्यादा समय का फ़र्क है, कम समय में आप सुपरफिशियल यानी थोड़ी बहुत नॉलेज तो पा सकते हो, लेकिन डीप नॉलेज के लिए आपको स्पेंड करना पड़ेगा, उस पर टाइम प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। तो यहाँ पर भी डिपेंड कुछ वैसे ही करता है, इसीलिए सेंटेंस में जो भी चीज़ें होती हैं प्रैक्टिस आप उसकी अच्छे से करें। यहाँ सेंटेंस कह रहा है, तो जो सेंटेंस पहचानेंगे जब आप, तो ये असर्टिव है, इसी वजह से यहाँ पर असर्टिव होने की वजह से दैट लगा है। तो आगे देखते हैं सेंटेंस किस तरह से लिखा गया है। लिखा है I should go to Agra next week, कि मैं अगले हफ्ते आगरा जाऊंगा या जा सकता हूँ। तो यहाँ पे यहाँ पे शुड जो है चाहिए के सेंस में होता है, लेकिन फ्यूचर अवेलेबिलिटी दिखा रहा है, इसलिए यहाँ पे शुड कहा जाएगा। तो इस तरह से ये सेंटेंस ट्रांसलेट होकर बन जाएगा। नेक्स्ट सेंटेंस हम देखते हैं कि यूज़ ऑफ मस्ट का, मस्ट कैसे यूज होता है। पहले तो मस्ट का अर्थ समझ लीजिए, मस्ट का अर्थ भी होता है चाहिए, लेकिन अब यहाँ पे कौन सा अर्थ है इसका चाहिए वाला, वह चीज़।
मस्ट एक ऐसी कंडीशन होती है जहाँ पर आप इसे यूज़ करेंगे तो वहाँ पर यह चीज़ शो करेगा कि वो बिल्कुल टाली नहीं जा सकती है, यानी बहुत अनिवार्य कंडीशन है इस टाइप का। दूसरा, जब आप ऐसा कुछ सोचते हो कि वो ऐसा निश्चित तौर पे होगा, निश्चित तौर पे अनुमान लगाकर, तब भी आप मस्ट से प्रदर्शित करते हैं। जैसे एग्जाम्पल के अकॉर्डिंग देखें कि कैसे सेंटेंस हम ट्रांसलेट कर सकते हैं। लिखा है तुम्हें अवश्य ही उसकी सहायता करनी चाहिए, यानी ज़रूर सहायता करनी चाहिए। तो सेंटेंस कहेंगे यू मस्ट हेल्प हिम, तुम्हें उसकी सहायता करनी ही चाहिए। तो वहाँ पे हम लोग शुड नहीं कहेंगे बल्कि मस्ट कहेंगे। तो यू शुड हेल्प हिम अगर कह देते हैं तो इसका मतलब है तुम्हें उसकी सहायता करनी चाहिए, मतलब शिष्टाचार की बात कह रहे हैं। लेकिन अगर हम ये कह रहे हैं कि यू मस्ट हेल्प हिम, तो मतलब तुम्हें करनी ही चाहिए, हम एक ज़रूरत वाली बात कह रहे हैं। तो मस्ट से इस बात को दिखाने की कोशिश की जाती है, तभी इसका यूज़ अलग अलग किया जाता है दोनों सेंटेंस में। नेक्स्ट सेंटेंस ऐसे कह रहे हैं अजम्पशन, यानी जब हम कोई कल्पना करते हैं, कोई उम्मीद करते हैं कि ऐसा होगा, तो उस उम्मीद को दर्शाने के लिए भी हम लोग मस्ट का यूज़ करते हैं। जैसे he must be in Delhi now, अब वो दिल्ली में ही होगा, मतलब उम्मीद कर रहे हैं वो पहुंच चुका होगा। अब ये उम्मीद हम कर रहे हैं इससे नहीं कि किसी से हमें सूचना मिल गई है, बल्कि हम अपने आप ही मन ही मन उम्मीद कर रहे हैं कि ऐसा कन्फर्म है। तो उस जगह पे हम लोग मस्ट से उस बात को बता सकते हैं कि must be in Delhi now, कि वह अब दिल्ली में होगा। तो इस तरह सेंटेंस ये ट्रांसलेट होके बन जाएगा। तो <clears throat> मस्ट का यूज़ अब नेक्स्ट सेंटेंस में इसी तरह देखते हैं कि किस तरह से हमें करना है कि तुम्हें इस प्रकार का कार्य नहीं करना चाहिए। तो वही कंडीशन आ गई यहाँ पे भी कि जब ज़रूरी वाली कंडीशन हो और हमें बताना हो कि तुम्हें ऐसा करना चाहिए या फिर ये कहना है कि नहीं करना चाहिए, तो मस्ट का यूज़ करते हैं। अगर नहीं करना वाली कंडीशन है तो मस्ट के बाद नॉट लगा देंगे, और करने वाली कंडीशन है ज़रूरी वाली तो मस्ट के बाद केवल वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाएंगे। तो सेंटेंस कुछ इस तरह बन जाएगा, तुम्हें इस प्रकार का कार्य नहीं करना चाहिए, you must not do like this, कि तुम्हें ऐसा कोई काम नहीं करना चाहिए। तो इस तरह से मस्ट से हम उस बात को प्रदर्शित कर सकते हैं। अब नेक्स्ट समझते हैं ऑट का यूज़। ऑट का यूज़ हम लोग तब करते हैं जब शिष्टाचार की कोई बात बतानी हो। जैसे अभी ऊपर मैंने बताया था कि शुड का यूज़ आप करें, लेकिन जब कोई सम्मानपूर्वक वाली बात हो तो ऑट का यूज़ करें। ऑट के बाद आपको ध्यान रखना है कि टी ओ टू का यूज़ ज़रूर करना है, क्योंकि इसके बाद ये फॉलो होता है, प्रेपोजिशन ये लगेगा ही साथ में इसके, और उसके बाद ही आप इसके बाद जो वर्ब लिखोगे वो फर्स्ट फॉर्म में लिखा जाएगा। तो सेंटेंस कुछ इस तरह से आपको मिलेगा कि तुम्हें अपने बड़ों का सम्मान करना चाहिए। अब देखिए रिस्पेक्टफुली वर्क है, ये एक ऑनर वाला वर्क है, तो यहाँ पे शुड ना लगा के बल्कि आप ऑट का यूज़ करें। तो लिखा जाएगा सेंटेंस को तुम्हें के लिए यू और ought to respect your elders, तुम्हें अपने बड़ों का सम्मान करना चाहिए। इस तरह सेंटेंस ट्रांसलेट होके हो जाएगा। नेक्स्ट सेंटेंस कह रहे हैं ऐसे ही कि हमें अपनी प्रतिज्ञा पूर्ण करनी चाहिए। तो हमें अपनी प्रतिज्ञा पूर्ण करनी चाहिए मतलब कि हमें एक ये शिष्टाचार वाली बात है, एक सद्भाव वाली बात है कि हमें ऐसा करना चाहिए, इसीलिए ऑट टू का यूज़ किया गया। अगर यहाँ पे मस्ट लगाते हैं तो भी ये सही है। आप कहते हैं कि we must complete our promise, तो इसका मतलब ये होगा हमें ज़रूर करना चाहिए, मगर ये शिष्टाचार वाली बात नहीं हुई, ये एक तरीके से बंधन वाली बात हुई।
तो वहाँ पे तो आप मस्ट कह सकते हो, लेकिन अगर आप शिष्टाचार के तौर पे ये बात कह रहे हो तो उस जगह पे आप कहोगे कि you ought to complete our promise, कि हमें अपनी प्रतिज्ञा पूर्ण करनी चाहिए, यानी अपनी शर्त जो भी हमने रखी थी उसे हमें करना ही चाहिए। इस तरह से सेंटेंस हो जाएगा। नेक्स्ट सेंटेंस ऐसे देखिए कि तुम्हें समय से वहाँ पहुँच जाना चाहिए था, तो यह भी एक अगर शिष्टाचार की बात करें तो वहाँ पे आप ऑट टू का यूज कर सकते हैं, और अगर आप ज़बरदस्ती या ऑर्डर वाली बात कर रहे हैं तो वहाँ पे मस्ट यूज कर सकते हैं। आप कोई सलाह दे रहे हैं तो वहाँ पे शुड का यूज कर सकते हैं। तीनों ही कंडीशन आपके सामने है ये। तो यहाँ पे अगर you ought to have reached there in time कहा जा रहा है तो ये मतलब शिष्टाचार वाली बात है, एक सलाह दी जा रही है कि तुम्हें समय पर पहुँच जाना चाहिए था। रिस्पेक्टफुली कह रहे हैं, पोलाइटली कह रहे हैं, तो इसलिए शुड का प्रयोग करके ये बात समझाने की कोशिश की गई है। तो आई होप कि मॉडल ऑक्सिलरी से रिलेटेड आपको चीज़ें समझ में आ गई होंगी। इसके पहले के पार्ट मैंने आपको बताया कि इसके पहले मैं वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, आप उसे चाहें तो देख सकते हैं, उससे इसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। बाकी ये सेकंड पार्ट था, इसके रिलेटेड एक एक्सरसाइज दे रहा हूँ, आप इसे सॉल्व करिए। इसके रिलेटेड जो भी क्वेश्चन होंगे आप कमेंट बॉक्स में क्वेरी के थ्रू आप अपनी क्वेरी को पूछ सकते हैं। कमेंट बॉक्स कर में अपने कमेंट के थ्रू आप क्वेश्चन को पूछ सकते हैं, जो भी आपको कन्फ्यूजन लगेगा। आपके सामने स्क्रीन पर ये पूरी एक्सरसाइज है, पॉज करके एक्सरसाइज को आप नोट कर लें, वीडियो पॉज करके, और इस एक्सरसाइज को सॉल्व करें। जो भी कन्फ्यूज़न होगा आप मुझसे पूछें, प्रैक्टिस करें, तभी आपको ये सेक्शन क्लियर होगा। जितने भी मॉडल ऑक्सिलरी के सेक्शन हैं ये क्लास आपके एकेडमिक में पूछे ही जाते हैं। इसके अलावा जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स होते हैं उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। कॉम्पिटिटिव एग्जाम में काफ़ी कुछ इसके हिस्सा पूछा जाता है, तो इसकी प्रैक्टिस करिए। एक ऐसे ही नए वीडियो नए लेक्चर के साथ फिर नेक्स्ट ई लर्निंग सेशन में मिलेंगे। और आपको इसके रिलेटेड अगर एक्सरसाइज चाहिए, प्रैक्टिस करनी है, तो आप इस वेबसाइट पर लॉगिन करके इसके रिलेटेड एक्सरसाइज को सॉल्व कर सकते हैं। इसके रिलेटेड मैटर और भी आपको अगर पढ़ना है, इसकी ई बुक को पढ़ना है, तो आप इस वेबसाइट पर जाकर इसकी ई बुक को पढ़ सकते हैं। Okay, thank you class. Next e learning session में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए stay happy, stay safe and keep watching Ashutosh channel.